अमेरिकी राश्ट्रपती जो बाइडन के साथ हादसा हो गया, वो विमान पर सवार होने के दौरान लड़ खड़ा गए युक्रेन और रूस की जंग के बीड जो बाइडन भी हादसे का शुकार हो गए कीव से लोटते वक्त पोलान में जो बाइडन एफ फॉस बन पर सवार होने जा रहे थे वो अधिकारियों से विदा लेने के बाद सीडियों से विमान के ओर जा रहे थे आधी सेड़िया चढ़ने के बाद अचानक बाइडन का संतुलन बिगड़ गया और वो सीड़ियों पर लड़ खड़ा गए हाला कि वो जल्दी ही संभल गए और तेज कदमों से विमान तक पहुच गए जो बाइडन अचानक कीव के दोरे पर आये थे वो कीव से लोटते समय पोलांड की राजधानी वार्सो पहुचे जहां उन्होंने नेटो देशों पोलांड, रुमानिया और बलगेरिया की रेताओं से मुलाकात की इस दोरान युक्रेन पर हमले को रूस की बड़ी गलती बताया पोलांड से बाइजन एफ़ोस वन विमान से अमेरिका लोट गए हालांकि विमान पर सवार होने के दोरान ही उनका पैर लड़ खड़ा गया दिल्ली के पॉश इलाके Freedom Fighter एंकलेव में सतीश भारत दवाज नाम के एक बुजूर्ग की हत्या कर दी गई 75 साल के बुजूर्ग घर में अकेले रहते थे और हत्या की सूचना परोसियों ने पुलिस को दी और जब पुलिस पहुँची तो घर का पूरा सामान बिखरा पड़ा था पुलिस का मानना है कि लूट पार्ट के रादे से हत्या की वारदात को अंजाम दिया गया फॉरेंसिक टीम के साथ दिल्ली पुलिस इस केस की परताल में जुटी है उधर जमू कश्मीर के रामबन जिले में पहाड खिस सकने की वज़ा से बंद पड़े जम्मू श्रीनगर नाशनल हाईवे को दो दिन बाद आवाजाही के लिए एक बाद फिर से खोल दिया गया है लेकिन इसके लिए वहाँ पर प्रश्रीनगर नाशनल हाईवे से गुजरने वाले लोगों को भारी मुश्किलों का सामना करना पड़ा हालंकि बाद में प्रशासन की काई ट्यूमों ने मिलकर सडख से मलवा हटा दिया जिसके बाद रास्ते को आवाजाही के लिए बाहल कर दिया गया जिसे गलत ठहराते हुए बीजेपी ने सिरे से नकार दिया इसे पहले उधर ठाकरे के करीबी संजे राउत ने माहराष्ट के सीम एकनाथ चिंदे के बेटे श्रीकान चिंदे पर बड़ा आरोप लगाया था संजे राउत ने ये आरोप भी लगाया कि शिंदे सरकार के आने के बाद उनकी सुरक्षा हटा ली गई इधर कॉंस्टेबल गुलाम कादी ने पुलिस लाइन परिसर में बने टेन शेड में फांसी लगा कर जान दे दी और जेब से एक सुसाइड नोट भी मिला जानकारी मिलते ही थाना पुलिस सहीत आला अधिकारी मौके पर पहुँचे आत्महतिया की खबर मिलते ही आधिकारियों में हड कम मच गया श्वप को पोस्पॉटम के लिए भेजा गया और सुसाइड नोट की जाच की जा रही है